आप सभी को मेरी नमस्ते और जय हिंद। मेरा नाम ABHAS SAINI है। Verbal Maths By Abhas Saini में आप सभी का स्वागत है। देखिए, जिस चीज का आपको इंतजार था, वैसे तो सबको पता था कि भाई पेपर आ रहा है, लेकिन ऑफिशियली जब तक नहीं आता तो बहुत सारे हमारे ऐसे छात्र हैं जो पढ़ना स्टार्ट करते नहीं है, जो कि ठीक भी है, कोई बात नहीं। तो वैकेंसीज वगैरह मैं बता देता हूं आपको जो भी है। देखो, CGL 2024 का फॉर्म आ गया है और वैकेंसीज अप्रॉक्स 17,727 रहेंगी, तो बहुत ही जबरदस्त मौका है। मैक्सिमम वैकेंसीज अगर आप देखेंगे, बहुत सारी वैकेंसीज इस बार दिल्ली में निकली है, तो जिनका ड्रीम दिल्ली में लेना है उनके लिए बहुत बेनिफिट है, ठीक है। एज जो इन्होंने कंसीडर करी है वो 1 अगस्त 2024 के हिसाब से करी है। 24 जून से शुरू हो जाएंगे, यानी आज से शुरू हो जाएंगे फॉर्म भरने, और आप 24 जुलाई तक, एक महीने का टाइम होगा, शुरू में ही भर देना, अभी से भरना स्टार्ट कर दो, अगले 10 दिन तक भर देना, ठीक है। उसके बाद करेक्शन विंडो देखो कितनी बड़ी विंडो दी है, 10 अगस्त से लेके 11 अगस्त तक, मतलब 2 दिन की विंडो मिलेगी आपको बस, ठीक है। और एग्जाम की जो डेट है प्री की, सितंबर एंड अक्टूबर शुरुआत के आसपास रहेगा जहां तक है, और मेंस दिसंबर। तो आप लोग समझ गए होंगे जो इतने टाइम से मैं आपको बोल रहा हूं कि पढ़ना स्टार्ट कर दो, पढ़ना स्टार्ट कर दो, मेंस के लिए टाइम नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा, वो अब आपको समझ में आ गया होगा कि क्यों बोल रहे हैं। पिछले 2-3 बारी से ऐसा हो रहा है कि प्री के बाद बहुत ज्यादा टाइम नहीं देते, मेंस करवा देते हैं जल्दी, ठीक है। तो इसीलिए मैं टाइम से सुपर 100 लाने लग गया हूं। एक और आने वाला है, बताएंगे आपको, ठीक है। अब ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो आपको पता होनी चाहिए। देखो, ये फोटोग्राफ से रिलेटेड बहुत जबरदस्त चीज है, ये इंपॉर्टेंट है सब, वरना रिजेक्ट हो जाते हैं। मैक्सिमम बच्चे परेशान तब होते हैं जब उनको सारी पूरी तैयारी रहती है लेकिन उनका फॉर्म रिजेक्ट हो जाता है। वो नहीं होने देना आपको, बहुत ध्यान से देखना है। Play, find a place with good light, plain background. कोशिश करो बैकग्राउंड बिल्कुल सफेद कलर का हो, मतलब प्लेन हो, और कलर अभी लिखा होगा शायद, प्लेन बैकग्राउंड हो और अच्छी लाइट हो, लाइट आनी चाहिए आपके मुंह पे, सब चीज पे, ठीक है। उसके बाद ensure the camera is at eye level, मतलब ऐसे होना चाहिए कैमरा, इस तरफ ऐसे होना चाहिए, इतना ऐसे करके, ठीक है। उसके बाद position himself directly in front of the camera, look straight at, सामने देखना है। Ensure that his face is fully inside the red, एक ना रेक्टेंगुलर एरिया आएगा जो कैमरे से बनता है, वहां पर आना चाहिए आपका, ना तो बहुत दूर हो ना पास हो। वो जब आप फोटो लोगे ना तो उस टाइम पे दिखेगा आपको, तो बहुत ज्यादा ऐसे आगे भी नहीं बढ़ना, बहुत ज्यादा पीछे भी नहीं बढ़ना, ठीक है। उसके बाद आपका आ गया कि कैंडिडेट शुडंट वियर, कोई कैप मत पहन लेना, मास्क मत लगा लेना, चश्मा भी मत लगाना, चश्मा लगाने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है।
Okay, rejection point, in case, in no case should the candidate capture the photo of pre existing photograph. Photo में से मत फोटो लेना, खुद ही मतलब लाइव फोटो खींचेगी। All such applicants for photograph of the मतलब रिजेक्ट हो जाएंगे। Application with inappropriate photographs, blur नहीं होनी चाहिए या छोटी सिग्नेचर नहीं होने चाहिए, ब्लर सिग्नेचर नहीं होने चाहिए, छोटे नहीं, सिंपल से साफ अच्छी क्वालिटी में सिग्नेचर होने चाहिए, ठीक है, तब भी रिजेक्ट हो जाएगा। और ऊपर से आपको देखना है। तो पॉइंट आपका ये था कि ये फॉर्म निकल गया, फॉर्म भरना शुरू कर दो। अब मैं आया हूं, एक तो ये बताने आया था, उसके बाद और बहुत ज्यादा चेंजेस नहीं है, जैसे हर साल का NOTIFICATION आता है वैसे ही NOTIFICATION, चेंजेस बहुत ज्यादा नहीं है, वैसे ही होगा पेपर, ठीक है। ओके, प्री में आपके वही, अ, चार सब्जेक्ट हो गए, इंग्लिश हो गया, ठीक है, पचास नंबर का, मैथ्स हो गया पचास नंबर का, जीके हो गया पचास नंबर का, रीजनिंग हो गया पचास नंबर का, ठीक है। उसके बाद अगर मैं मेंस की बात कर रहा हूं तो मेंस में आपका यहां पे क्वालिफाइंग है ये, लेकिन क्वालिफाइंग का मतलब ये नहीं है कि आप सोचो कि बस फॉर्मेलिटी कर लेते हैं, कट ऑफ हाई जाएगी। क्यों? क्योंकि जब क्वालिफाइंग हो जाता है और मेंस में भी यही सारे सब्जेक्ट आने होते हैं तो बंदा ध्यान से पढ़ता है, बहुत ध्यान से पढ़ता है। मेंस में आपको पता है कि एक तो इंग्लिश और जीके मिला के, यानी कि ये एक सौ पैंतीस नंबर का, और आप यार ये पूरा एक्सप्लेन करना पड़ेगा, ठीक है, जरूरत नहीं है वैसे। इंग्लिश और जीके का एक पेपर होगा, मैथ्स और रीजनिंग का एक पेपर होगा, ठीक है। इसकी वेटेज ज्यादा होती है, वेटेज ज्यादा का मतलब है कई बहुत सारे बच्चे जब पेपर इतने सारे लोग देते हैं ना, तो बहुत सारे बच्चे ऐसे आते हैं जिनका सेम स्कोर होता है, तो उस टाइम पे जिसके इसमें इस वाले सेक्शन में मार्क्स ज्यादा आएंगे, यानी कि आपने बोल दिया तीस तीस क्वेश्चन है, तो जो नब्बे आपने बोल दिया नब्बे और नब्बे नंबर, यानी एक सौ अस्सी नंबर का जो ये है, इसमें आपको मैक्सिमम स्कोर करना है। अब यहां पे अगर मैं बात करूं तो यहां पे पैंतालीस क्वेश्चन और ये मेरे पच्चीस क्वेश्चन, पच्चीस क्वेश्चन आते हैं ना आपके, तो ये आपका आ गया एक सौ पैंतीस और यहां पर आपका आ गया पिचहत्तर, ठीक है, दो सौ दस नंबर का ये आ गया, ठीक है। अब अगर हम और बात करें, इसके अलावा आपको कंप्यूटर की भी चीजें पढ़नी है, ठीक है। वैसे मुझे इन सब चीजों से लेना देना नहीं है, मैं इस पे ज्यादा फोकस करवाता हूँ, बाकी आप खुद देख लेना, ठीक है। तो जो भी है खैर एनीवेज, तो अब हम आए हैं तो एक कंसेप्ट बता के जाते हैं आपको जो पेपर में दिखेगा। देखो सिंपल सी बात है, एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल बना हुआ है, सर्कल बना हुआ है, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल, यहां पे कहीं पे सेंटर है। तो अगर मैं आपसे बोल दूं कि बीएम और डीएम का रेशियो, या फिर अगर मैं बोल दूं आपको सीएम और एएम का रेशियो, तो ये रेशियो आपको पता होना चाहिए। बीएम का रेशियो है एबी इंटू बीसी, आजू बाजू कंसेप्ट बोलते हैं इसको, और डीएम का रेशियो है एडी इंटू सीडी। और ऐसे ही सीएम और एएम का, सीएम का है बीसी इंटू सीडी और यहां पे नीचे एएम है तो एबी इंटू एडी।
ये कंसेप्ट है बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं तो ऐसे ही मैंने कहा अगर आया हूं तो कुछ बता के जाऊंगा, दैट्स इट। मेन NOTIFICATION बताने आया था। चलिए thank you so much guys, अब पढ़ना स्टार्ट कर दो, कंपटीशन को समझो, कंपटीशन को कंपटीशन की तरह ले लो। अगर आप जितने डिले करेंगे उतना लोग आपसे आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है। ओके चलिए, धन्यवाद, सेशन डिसमिस्ड।